गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हिंदी में हम पुनरावर्तन करेंगे। एक वाक्य के प्रश्न के उत्तर की चर्चा करेंगे। प्रश्न एक, किसकी बहन न होने पर भी बच्चे उसे मामा कहते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर है कि चाँद की कोई बहन नहीं है, फिर भी बच्चे चाँद को चंदा मामा कहते हैं। यह प्रश्न जो सातवीं पहेलियाँ हैं, बुझो तो जाने, इसका है। दूसरा प्रश्न है, प्रकृति के तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रकृति के पाँच तत्व है, अग्नि, जल, वायु, आकाश और धरती। यह प्रश्न काव्य पाँच धरती को महकाए का है। अगला प्रश्न है, किसान खेती में किन साधनों का उपयोग करता है? तो किसान खेत में खेती करते समय अनेक साधनों का उपयोग करता है। तो वह साधन के नाम है हल, बैल, ट्रैक्टर, कुदाल, फावड़ा, हंसिया आदि साधनों के द्वारा किसान अपने खेत में खेती करता है। यह प्रश्न है राजा का हिस्सा कहानी का। उसमें भी किसान खेत में खेती करता है और हल चलाता है। हल में एक बैल है और दूसरे बैल के स्थान पर किसान ने अपनी पत्नी को जोड़ा है। आगे का प्रश्न है, हमारा रक्त कैसा है? तो यह प्रश्न है काव्य दो, एक जगत एक लोक। तो हमारा रक्त एक समान लाल है, क्योंकि मनुष्य चाहे किसी भी धर्म या जाति का हो, लेकिन सबके शरीर में बहने वाले रक्त का रंग एक समान लाल होता है। और इसी रक्त के एक समान होने के कारण हम पूरी मानव जाति एक है, यह साबित होता है। आगे का प्रश्न है, रेशमा गोलू के लिए क्या लाई? यह प्रश्न है पाठ छः सुबह, उसमें से यह प्रश्न लिया गया है। रेशमा के दोनों पाँव बेजान हैं, फिर भी वह बाजार जाती है और बाजार से घर की ज़रूरी चीज़ों के साथ साथ अपने भाई गोलू के लिए वह टॉफ़ी लाती है। तो इस प्रश्न का उत्तर है रेशमा गोलू के लिए टॉफ़ी लाई। आगे का प्रश्न है, हिरनी का दिखावा कैसा था? तो यह प्रश्न जो चित्रपाठ एक दयालु शिकारी है उसका है।
हिरनी का दिखावा कैसा था? तो हिरनी दिखने में मोटी और ताजी थी। आगे का प्रश्न है, हिरनी किसकी गोली का निशाना बनी? यह प्रश्न भी दयालु शिकारी का है। तो हिरनी शिकारी की गोली का निशाना बनती है। शिकारी को मांस खाने की इच्छा होती है, तब वह शिकार करने के लिए जंगल में आता है। उसकी नज़र हिरनी पर पड़ती है और वह बंदूक से हिरनी पर गोली चलाता है और गोली हिरनी के पाँव में लगती है। तो यहाँ हिरनी शिकारी की गोली का निशाना बनती है। आगे का प्रश्न है, दादा दादी के साथ फुलझड़ियाँ कौन छुड़ा रहा था? यह प्रश्न पाठ छः सुबह कहानी का है। रेशमा के दोनों पाँव बेजान हो गए थे। वह अपने पाँव पर चल नहीं सकती थी। दीपावली का त्योहार था। वह पहिए वाली कुर्सी पर बैठकर अपने दादा दादी के साथ फुलझड़ियाँ छुड़ा रही थी। आगे का प्रश्न है, हम सबका रक्त कैसा है? इसका उत्तर है, हम सबका रक्त एक समान लाल है। आगे का प्रश्न, आपके आसपास में कौन कौन से फूल देखने को मिलते हैं? यह प्रश्न है धरती को महकाए काव्य का। तो हमारे आसपास गेंदा, चमेली, गुड़हल और चंपा के फूल देखने को मिलते हैं। आगे का प्रश्न है, पर्वत किन के उद्गम स्थल है? इसका उत्तर है, पर्वत नदियों और झरनों के उद्गम स्थल है। यह प्रश्न है बुझो तो जाने पहेलिया में से लिया गया है। हम अक्सर देखते हैं कि नदियाँ और झरने सब पर्वत में से निकलते हैं। उद्गम स्थल यानी उत्पत्ति स्थान, तो नदियों और झरनों का उत्पत्ति स्थान है पर्वत। आगे का प्रश्न है, बुरे व्यक्ति को हम सही रास्ते पर कैसे ला सकते हैं? यह प्रश्न है पाठ तीन समझदार नन्ही कहानी का। तो बुरे व्यक्ति को हम सही रास्ते पर कैसे ला सकते हैं? तो बुरे व्यक्ति के साथ बार बार भलाई करके हम उसे सही रास्ते पर ला सकते हैं। इस कहानी में भी बिच्छू का स्वभाव डंक मारना है। वह किसी भी निर्दोष व्यक्ति को, निर्दोष प्राणी को वह डंक मार देता है। नन्ही उसका बुरा स्वभाव छुड़वाने के लिए, उसकी गंदी आदत छुड़वाने के लिए वह बार बार उसके साथ अच्छा व्यवहार करती है। वह दो बार बिच्छू को जीवन दान देती है। इस तरह नन्ही की भलाई देखकर अंत में बिच्छू अपनी गंदी आदत छोड़ देता है। तो बुरे व्यक्ति के सही रास्ते पर लाने के लिए हमें उसके साथ बार बार भलाई करनी चाहिए। आगे का प्रश्न है, नन्ही कौन थी?
यह भी समझदार नन्ही का ही प्रश्न है। तो नन्ही एक बतख थी। समझदार नन्ही एक काल्पनिक कथा है। हमेशा प्राणियों और पक्षियों पर आधारित ये कहानियाँ हमें ऐसी सीख देते हैं जिसे हमें जीवन में उतारनी चाहिए। तो यह कहानी भी हमें यही सीख देती है कि बुरे व्यक्ति को सही रास्ते पर लाने के लिए हमें अच्छा व्यवहार करना चाहिए। आगे का प्रश्न है, हमारा धर्म क्या होना चाहिए? यह प्रश्न है काव्य दो, एक जगत एक लोक का। काव्य में कहा गया है कि प्रगति, न्याय, मानवता, धर्म हमारा। तो हमारा धर्म क्या होना चाहिए? सबकी प्रगति हो, सबको सही न्याय मिले और मानवता की रक्षा हो, यही हमारा धर्म होना चाहिए। आगे का प्रश्न है, अंत में बिच्छू ने क्या प्रतिज्ञा ली? यह प्रश्न है समझदार नन्ही कहानी का। जब दो बार नन्ही ने बिच्छू को जीवन दान दिया, तब उसे अपने किए पर पछतावा हुआ और वह अंत में प्रतिज्ञा करता है कि अब वह किसी निर्दोष जीव को कभी डंक नहीं मारेगा। आगे का अंतिम प्रश्न है, गोलू को कौन सी बात हमेशा याद रहेगी? यह प्रश्न है सुबह कहानी का। गोलू को वह धक्का हमेशा याद रहेगा जो उसे पटाखे से बचाने के लिए उसकी बहन रेशमा ने दिया था। गोलू ने जिस पटाखे को बुझा हुआ समझकर छोड़ दिया था, उसमें से चिंगारियाँ निकलने लगी थी और गोलू इस बात से अनजान था। रेशमा उसे बचाने के लिए चिल्लाती है, लेकिन पटाखों के शोरगुल के कारण उसे उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देती। तब रेशमा जल्दी जल्दी अपनी कुर्सी को धकेलती हुई गोलू के पास पहुंचती है और जोर का धक्का देकर गोलू की जान बचा लेती है। तो यहाँ हमने सोलह प्रश्न के उत्तर की चर्चा की है। यह सब एक वाक्य के प्रश्न के उत्तर थे। यह सारे प्रश्न के उत्तर आपको अपनी सी डब्ल्यू में रिवीजन में लिखना है और उत्तर इस वीडियो को देखते हुए सुनकर अपने आप लिखना है। ये सोलह प्रश्न की पीडीएफ मैं आपको ग्रुप में भेज दूँगी। Thank you.